Hello friend, welcome back to SC trading Gyan. तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं zee entertainment शेयर का टेक्निकल analysis. तो फ्रेंड हमने यहाँ पर देखा जी स्टॉक के अंदर हमें अच्छी खासी तेजी कल को देखने को मिली है और यहाँ पर 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन को स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेक किया है। ऊपर की तरफ हम लगता है कि स्टॉक के अंदर पोटेंशियल लौटेगा। अब क्यों लौटेगा, उसका क्या रीजन है, यहाँ पर टेक्निकली आपको पूरी तरीके से बताएंगे और आपको बताएंगे फ्रेश एंट्री के लेवल, target और स्टॉप लॉस। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा आपके सामने जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है जिसे हमने यहाँ पर कर दिया हाईलाइट। अब आप नीचे की तरफ देखिएगा 246 का जो लेवल है वहां पर अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ कंसोलिडेशन दिख रहा है और उसके बाद यहाँ से जो ब्रेकआउट हुआ है उसे देखिए, यहाँ पर जो ब्रेकआउट हुआ ब्रेकआउट स्टॉक को ऊपर ले जाता है कहाँ तक, तो आप देखेंगे 270 तक, मतलब यहाँ पर 246 से स्टॉक आपको सीधा कहाँ देखने को मिला 270 पे। फिर स्टॉक के अंदर गिरावट हुई लेकिन एग्जैक्ट सपोर्ट लिया जा रहा है कहां पर दो सौ छियालीस रुपए के आसपास। ये देखिए इस सपोर्ट के बाद स्टॉक वापस से ऊपर की तरफ जाता है और यहाँ पर एक नया रेजिस्टेंस बनता है दो सौ अस्सी रुपए पे। ये देखिएगा 280 पे स्टॉक जाता है और वहां से वापस क्या करता है स्टॉक रिजेक्शन करता है। और रिजेक्शन कहां तक होता है तो आप नीचे देखिए 250 के नीचे, मतलब लगभग 246, 247 के आसपास का जो लेवल है वहां तक आपको स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिलती है। और इसके बाद स्टॉक फिर से ऊपर चलता है और फिर से जब स्टॉक ऊपर आया तो कहां तक की तेजी देखी आप देख सकते हैं दो सौ अस्सी रुपए तक स्टॉक में आपको यहाँ पर तेजी देखने को मिली। इसके बाद स्टॉक धीरे से नीचे की तरफ आता है लेकिन क्या करता है यहाँ पर, यहाँ पर जो गिरावट आपको देखने को मिली, ये देखिएगा ये जो आपको गिरावट देखने को मिली है इस वाली गिरावट के बाद एक बार फिर से स्टॉक ऊपर गया और रिटेस्टिंग करता है किसे, तो अपने रेजिस्टेंस को। ये देखिएगा ये रेजिस्टेंस रिटेस्ट होने के बाद स्टॉक में फाइनली गिरावट होती है। एक साइडवेज मोमेंटम के साथ ही जब गिरावट हुई तो स्टॉक सीधा वापस से 246 के लेवल पे आकर के यहाँ पर क्या करता है, यहाँ पर सपोर्ट लेता है। यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में हमें यहाँ पर तेजी देखने को मिली। इस तेजी के बाद स्टॉक क्या करता है आप देखेंगे 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन पे जाकर के एक बार हल्का सा रिजेक्शन मिला, लेकिन फाइनली हमने देखा कि स्टॉक ने इसे ब्रेक कर दिया है। जो यहाँ पर ग्रीन कलर की लाइन आ रही है, साथ में जो रेड कलर की लाइन है, जो ग्रीन लाइन है वो है 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और जो रेड कलर की लाइन है वो 14 डेज का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। दोनों यहाँ पर ब्रेक होते हुए हमें दिखे ऊपर की तरफ। अब यहाँ से लगता है यदि यहाँ से स्टॉक ऊपर की तरफ ट्रेंड करता है तो वापस से आपका जो target है वो आपको क्या रखना चाहिए दो सौ अस्सी रुपए का। तो फ्रेंड दो सौ अस्सी रुपए आपको यहाँ पर target रखना होगा। और यदि यहाँ पर आप बाइंग कर रहे हैं 259 मतलब 260 के आसपास की बाइंग है आपकी, तो आपको ऊपर की तरफ 280 का target मिल रहा है, लेकिन नीचे की तरफ एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपको रखना होगा जो कि 245 रुपीस पे निकल करके आएगा। तो फ्रेंड दो सौ पैंतालीस यहाँ पर आप देखेंगे अगर तो आपकी बाइंग कहाँ है 260 के आसपास, 260 के आसपास आपकी बाइंग है। ऊपर की तरफ आपको मिल रहा है 280 मतलब 20 पॉइंट का target, नीचे की तरफ आपको 15 पॉइंट का स्टॉप लॉस भी यहाँ पर रखना होगा। यदि कोई वोलेटिलिटी आती है मार्केट में कोई उठापटक होती है जिससे आपका स्टॉप लॉस हंट ना हो, इसलिए थोड़ा डीप स्टॉप लॉस आपको यहाँ पर रखना होगा जो कि दो सौ रुपए का निकल करके आ रहा है। तो फ्रेंड 245 के स्टॉप लॉस के साथ आपको एंट्री करना है 260 पे, और 280 रुपए का target आपको अचीव होता हुआ यहाँ पर दिखाई देगा। तो फ्रेंड ये है हमारा technical view Zee entertainment share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.